हेलो इन्वेस्टर्स, मार्केट से एक से बढ़कर एक बड़ी खबरें निकल करके आ रही हैं एंड इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को Hindustan Zinc और Wipro Ltd के साथ में टोटल में आठ ऐसे स्टॉक्स बताने जा रहा हूं जिन्होंने यहां पे stock bonus, stock split and dividend announce कर दिया है। मैं हूं आरुष, आप लोग देख रहे हैं FinoMedia By Aarush। आइए अब इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। पहले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है क्लारा इंडस्ट्रीज लिमिटेड। आज के ट्रेडिंग सेशन में कंपनी का जो शेयर है लगभग हमें साढ़े तीन परसेंट की तेजी दिखाता हुआ देखने को मिला और टू हंड्रेड एंड सेवनटीन रुपीस के ऊपर में क्लोज हुआ। अगर इस कंपनी के ऑफिशियल अनाउंसमेंट की हम बात करें तो क्लारा इंडस्ट्रीज ने जो है यहाँ पे स्टॉक Bonus अनाउंस करके रखा है फोर इस टू वन के रेशियो से, जिसका मतलब ये है अगर आपके पास में इस कंपनी का एक शेयर है तो यहाँ पे आपको चार शेयर्स एज अ Bonus मिलेंगे। टोटल में जो आपका एक शेयर है वो पांच शेयर्स के अंदर में कन्वर्ट हो जाएगा। चाहे फिर बेशक आपके पास में इस कंपनी के जितने मर्जी शेयर्स हों, आप लोगों का हर एक शेयर पांच पांच शेयर्स के अंदर में कन्वर्ट हो जाएगा। एंड इस Bonus को देने की जो एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट है अभी तक कंपनी ने अनाउंस नहीं करी है। जैसी अनाउंसमेंट आ जाएगा मैं आप लोगों को इंटीमेट कर दूंगा। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है कायरा कैन कंपनी लिमिटेड। आज के ट्रेडिंग सेशन में कंपनी का जो शेयर है लगभग हमें एक परसेंट की तेजी दिखाता हुआ देखने को मिला और one thousand nine hundred and thirty six rupees के ऊपर में क्लोज हुआ। अगर इस कंपनी के ऑफिशियल अनाउंसमेंट की हम बात करें तो कायरा कैन कंपनी ने जो है यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस कर दिया है ट्वेल्व रुपीस का। आप लोगों को आपके हर एक शेयर के ऊपर में बारह रुपए का डिविडेंड दिया जाएगा। ना ही ज्यादा अच्छा डिविडेंड है ना ही बेकार है, एक एवरेज एक फेयर डिविडेंड कंपनी ने अनाउंस करा है। और इसको देने की जो एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट है वो ट्वेंटी सिक्स्थ ऑफ जुलाई यानी कि छब्बीस जुलाई की रहने वाली है। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है वोल्टास लिमिटेड। आज के ट्रेडिंग सेशन में वोल्टास का जो शेयर है ढाई परसेंट से ज्यादा की तेजी दिखाता हुआ देखने को मिला और one thousand four hundred and eighty six rupees के ऊपर में क्लोज हुआ। अब अगर हम इस कंपनी के ऑफिशियल अनाउंसमेंट की बात करें तो वोल्टास लिमिटेड ने जो है यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस करा था फाइव पॉइंट फाइव जीरो रुपीस का। आप लोगों को आपके हर एक शेयर के ऊपर में साढ़े पांच रुपए यानी कि पांच रुपए पचास पैसे का डिविडेंड दिया जाएगा। और अब फाइनली वोल्टास ने जो है डिविडेंड को देने की एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट भी अनाउंस कर दी है, जो कि ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ जून यानी कि पच्चीस जून की रहने वाली है। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है स्वराज इंजन्स लिमिटेड। आज के ट्रेडिंग सेशन में कंपनी का जो शेयर है दो परसेंट से ज्यादा तेजी दिखाता हुआ देखने को मिला और two thousand seven hundred and sixty rupees के ऊपर में क्लोज हुआ। अगर इस कंपनी के ऑफिशियल अनाउंसमेंट की हम बात करें तो स्वराज इंजन्स ने जो है यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस करके रखा है नाइन्टी फाइव रुपीस का। आप लोगों को आपके हर एक शेयर के ऊपर में नाइन्टी फाइव रुपीस का डिविडेंड दिया जाएगा। इसको देने की जो एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट है वो ट्वेंटी एट्थ ऑफ जून यानी कि अट्ठाईस जून की रहने वाली है।
अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है शेयर इंडिया सिक्योरिटीज लिमिटेड। आज के ट्रेडिंग सेशन में कंपनी का जो शेयर है एग्जैक्टली फ्लैट क्लोज हुआ, एकदम एग्जैक्टली अपने प्रीवियस ट्रेडिंग सेशन के क्लोजिंग प्राइस पे क्लोज हुआ। और अगर हम कंपनी के शेयर के क्लोजिंग प्राइस की बात करें 1528 रुपीस का था। इस कंपनी के अगर ऑफिशियल अनाउंसमेंट की हम बात करें तो बेसिकली शेयर इंडिया सिक्योरिटीज ने जो है यहाँ पे स्टॉक स्प्लिट अनाउंस करके रखा था वन इस टू फाइव के रेशियो से, जिसका मतलब ये है अगर आपके पास में इस कंपनी का एक शेयर है तो वो टोटल में पांच शेयर्स के अंदर में कन्वर्ट हो जाएगा। चाहे फिर बेशक आपके पास में इस कंपनी के जितने मर्जी शेयर्स हों, आप लोगों का हर एक शेयर यहाँ पे पांच पांच शेयर्स के अंदर में कन्वर्ट हो जाएगा। अब फाइनली शेयर इंडिया सिक्योरिटीज ने जो है स्टॉक स्प्लिट को देने की एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट अनाउंस कर दी है, जो कि ट्वेंटी सेवेंथ ऑफ जून यानी कि 27 जून की रहने वाली है। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है Hindustan Zinc लिमिटेड। आज के ट्रेडिंग सेशन में Hindustan Zinc का जो शेयर है दो परसेंट से ज्यादा करेक्ट होता हुआ देखने को मिला एंड 672 रुपीस के ऊपर में क्लोज हुआ। अब Hindustan Zinc की तरफ से एक काफी बड़ी एंड एक पॉजिटिव अपडेट निकल करके आ रही है। बेसिकली यहाँ पे आनंद राठी करके एक काफी जाना माना ब्रोकरेज फर्म है and I am damn sure आप लोगों ने भी आनंद राठी का नाम डेफिनेटली सुना होगा। अब आनंद राठी ने जो है Hindustan Zinc के शेयर के ऊपर में बुलिशनेस दिखाते हुए बाइंग रिकमेंडेशन शेयर करी है और यहाँ पे जो टारगेट प्राइस दिया गया है वो 890 रुपीस का दिया है। बेसिकली यहाँ पे काफी अच्छी पूरी एनालिसिस यहाँ पे आनंद राठी ने शेयर करी है। अगर मैं आपको डिटेल में बताऊं तो सबसे पहले 400 रुपीस से लेकर के 800 रुपीस तक की एक बड़ी रैली जो है Hindustan Zinc ने काफी छोटे टाइम में हमें दिखाई थी। सीधा 400 रुपए से 800 रुपए कंपनी का शेयर हमें काफी छोटे टाइम फ्रेम में डबल होता हुआ देखने को मिला था। और 800 रुपीस के लेवल को टच करने के बाद में वापस से जो रैली था उसका 50% नीचे आया, अराउंड 600 रुपीस तक वापस से कंपनी का शेयर रीटेस्ट हुआ या फिर कह सकते हैं करेक्ट हुआ। और वापस से जब 600 रुपीस पे आया वहां पे अपना एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट बनाया और वहां से हमें दोबारा से बाउंस बैक करता हुआ देखने को मिला एंड सो फार 672 रुपीस के आसपास में आ चुका है। अब यहां से पॉसिबिलिटीज यही बनती हैं कि एक नया टारगेट जो है 800 रुपीस के ऊपर बनेगा, because company का जो शेयर है 800 रुपीस के रेजिस्टेंट लेवल के ऊपर में जाकर के वहां से काफी बड़ी रिजेक्शन लेकर के नीचे आया है। तो एक प्रॉपर रिट्रेसमेंट, एक अच्छी खासी बाइंग के साथ में वापस से ऊपर आएगा एंड काफी इजिली 800 रुपीस के लेवल को ब्रेक कर लेगा। लगभग 890 रुपीस तक का आपका टारगेट यहाँ से काफी इजीली बन सकता है। तो अगर आप लोग चाहें डेफिनेटली Hindustan Zinc के शेयर को आपके वॉच लिस्ट के अंदर में ऐड कर सकते हैं, because अभी आने वाले कुछ हफ्तों के अंदर में वेदांता लिमिटेड की तरफ से उसके डीमर्जर रेशियोज आते हुए हमें देखने को मिलेंगे, जिस चलते वेदांता का शेयर और भी ज्यादा हाइप के अंदर में आएगा। एंड कहीं ना कहीं जैसे कि आपको पता ही है वेदांता लिमिटेड और Hindustan Zinc कहीं ना कहीं इंटरकनेक्टेड है, तो कहीं ना कहीं इंपैक्ट आपको Hindustan Zinc के शेयर पे भी पड़ता हुआ देखने को मिलेगा।
वैसे तो देखा जाए मिड टर्म तक का टारगेट बनता है, बट अगर वापस से बड़ी रैली इस कंपनी का शेयर दिखाता है तो यहाँ पे शॉर्ट टर्म में भी इस डिस्टेंस को कवर कर सकता है। मैं पर्सनली यही सजेस्ट करूंगा, अगर आप Hindustan Zinc के शेयर को परचेस करते हैं तो 890 रुपीस का टारगेट आप मिड टर्म के लिए एक्सपेक्ट करके चलिएगा, आपको काफी इजीली और स्मूथली अचीव होता हुआ देखने को मिल जाएगा। बाकी कंपनी फंडामेंटली फाइनेंशियली काफी स्ट्रांग है, बिजनेस भी कंपनी का अच्छा है एंड एज सच कोई प्रॉब्लम हमें कंपनी के अंदर देखने को नहीं मिलती है। जरूर से यहाँ पे आप कंपनी के शेयर पे नजर बना सकते हैं एंड आपके वॉच लिस्ट के अंदर में Hindustan Zinc के शेयर को जो है ऐड करके रख लीजिएगा। अब आ जाते हैं, बात कर लेते हैं यहाँ पे हमारे अगले एंड लास्ट स्टॉक की। तो कंपनी का नाम है Wipro Ltd. आज के ट्रेडिंग सेशन में विप्रो का जो शेयर है 1% की तेजी दिखाता हुआ देखने को मिला लगभग और 482 रुपीस के ऊपर में क्लोज हुआ। विप्रो की तरफ से भी एक काफी इंपॉर्टेंट अपडेट निकल करके आ रही है। बेसिकली यहाँ पे मॉर्गन स्टैनली करके, अ, यूएसए बेस्ड एक काफी जाना माना फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन है, या फिर आप इसे एक ब्रोकरेज फर्म भी कह सकते हैं। अब मॉर्गन स्टैनली ने जो है विप्रो के शेयर के ऊपर में एक सेलिंग रिकमेंडेशन दिया है और जो टारगेट प्राइस दिया गया है 421 रुपीस का दिया है। लगभग 482 रुपीस से लेकर के 421 रुपीस तक का एक जो करेक्शन है वो मॉर्गन स्टैनली एक्सपेक्ट करके चल रहा है Wipro Ltd के शेयर के ऊपर में। अब कुछ इंपॉर्टेंट रीजंस यहाँ पे मैं आपके साथ में शेयर कर देता हूँ। बेसिकली अभी हफ्ते भर पहले विप्रो को जो है यूएसए की एक टेलीकम्युनिकेशन कंपनी की तरफ से 500 मिलियन डॉलर्स का एक कॉन्ट्रैक्ट मिला था, जिसके तहत ये जो 500 मिलियन डॉलर हैं ये Wipro Ltd को दिए जाएंगे। इसके अगेंस्ट में 5 इयर्स के लिए Wipro Ltd जो है उस टेलीकम्युनिकेशन कंपनी को जो है अपनी सर्विसेज प्रोवाइड करेगा। एंड इसी चलते कंपनी का शेयर एक दो दिन के अंदर में 5-7% की तेजी दिखाता हुआ देखने को मिला था एंड ऑलरेडी उससे पहले भी कंपनी का शेयर एक अच्छा खासा अपसाइड मोमेंटम हमें दिखा चुका था। एंड क्योंकि अभी IT sector जो है अपने टॉप मोस्ट लेवल्स पर नहीं आया है, कहीं ना कहीं आपको पता है IT sector का जो सर्कल है वो किस हिसाब से चलता है। एक बार ये IT sector top out होता है, उसके बाद में वापस से नीचे आते हैं पूरे के पूरे IT stocks और एक बॉटम बनाने के बाद में वापस से हमें एक अच्छा मोमेंटम देखने को मिलता है जब IT sector हमें वापस से चढ़ता हुआ देखने को मिलता है। एक चीज तो क्लियर है, लॉन्ग टर्म में IT sector will be the best. IT sector में रिटर्न्स काफी अच्छे आपके बनेंगे, बट उसके लिए कहीं ना कहीं आपको थोड़ा इंतजार करना पड़ेगा, because just अभी कुछ महीनों पहले या फिर एक डेढ़ साल पहले ही हम सबने देखा है IT sector ने कितने मैसिव रिटर्न्स हमें दिए हैं। कहीं ना कहीं सेक्टर पूरी तरीके से ठंडा होने का टाइम लेगा, एक फेयर वैल्यूएशन पे आने का टाइम लेगा, क्योंकि अनाप शनाप वैल्यूएशंस पे कंपनीज चल रही थी IT sector की, तो कहीं ना कहीं एक फेयर वैल्यूएशंस जब सारी कंपनीज की ऑलमोस्ट ब्रीच हो जाएंगी, उसके बाद में एक नया सर्कल वापस से हमें अपसाइड में चलता हुआ देखने को मिलेगा।
तब तक के लिए विप्रो का जो शेयर है कहीं ना कहीं ओवर वैल्यूड लग रहा है काफी ज्यादा ब्रोकरेज फर्म्स को, उनमें से एक मॉर्गन स्टैनली भी है। तो कहीं ना कहीं 421 रुपीस तक का एक downside momentum Morgan Stanley expect कर रहा है। अब अगर आपने विप्रो के शेयर्स को मिड टर्म से लेकर लॉन्ग टर्म के लिए परचेस किया है तब तो आपको चिंता करने की बात नहीं है। अगर आपने शॉर्ट टर्म के लिए परचेस किया है तब आपको थोड़ा देखना चाहिए, 421 तक कंपनी का शेयर आ सकता है। अगर आप होल्डिंग का पोटेंशियल रखते हैं तभी कंपनी के शेयर को होल्ड करिएगा। और अगर एज अ न्यू इन्वेस्टमेंट आप इसके अंदर में एंट्री लेना चाहते हैं तो आपका जो भी टोटल अमाउंट विप्रो की तरफ आप एलोकेट करना चाहते हैं उसका 30% अप्रॉक्सीमेटली अभी यूटिलाइज कर सकते हैं, बाकी का 70% होल्ड कीजिए। अगर 421 रुपीस पे विप्रो का शेयर आपको मिल जाए उससे बढ़िया चीज और कुछ नहीं हो सकती है, काफी अच्छी वैल्यूएशन पे फिर Wipro Ltd का शेयर आपको आता हुआ देखने को मिल जाएगा। तो जरूर से अब विप्रो के शेयर पे भी आपकी नजर बना के रखिएगा। IT sector की one of the top most companies में से एक है और काफी ज्यादा जानी मानी और काफी ज्यादा दिग्गज है Wipro Ltd और साथ ही साथ में Hindustan Zinc, दोनों कंपनीज के अलावा आपको जिस भी कंपनी के शेयर को परचेस करना हुआ ताकि यहाँ पे आपको उसके अनाउंसमेंट का बेनिफिट मिल पाए, तो उस पर्टिकुलर शेयर को आपको उसकी एक्स डेट से पहले पहले परचेस कर लेना होगा। बाकी इस वीडियो के अंदर में इतना ही। यही 8 स्टॉक्स थे जिनकी तरफ से बड़ी अपडेट्स आ रही थी, जिन्होंने Bonus, स्प्लिट और डिविडेंड अनाउंस किया था। अब अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो डेफिनेटली वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, इस चैनल को भी जरूर से सब्सक्राइब कर दीजिएगा, because Fino Media के अंदर आपको ऐसे ही स्टॉक मार्केट से रिलेटेड कंटेंट देखने को मिलता रहेगा। चलिए मिलेंगे किसी और वीडियो के अंदर, टिल then bye.